तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे the brave Potter. तो दोस्तों इसे हम स्टार्ट करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके तेलंगाना बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर रहा हूं। और दोस्तों मैंने बहुत सारे चैप्टर्स के ऊपर पहले से ही वीडियो बना रखा है, अगर आपने उन सभी चैप्टर्स को नहीं देखा तो दोस्तों सिंपली ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। वरना दोस्तों आप हमारे चैनल में जाए और तेलंगाना बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस को चेक करें, वहाँ पर भी आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। और हाँ दोस्तों, आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि जब भी मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा तो वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो Subscribe किया पहले कर दो फिर पढ़ो। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सो, अभी जंगल में रात का वक्त है और यहाँ पर बहुत तेज़ बारिश हो रहा है। यहाँ पर एक ओल्ड टाइगर है, यानी कि एक बूढ़ा टाइगर है। ये यहाँ पर जंगल में शेल्टर ढूंढ रहा है ताकि ये बारिश से अपने आप को बचा सके। तो दोस्तों अचानक से इसे एक झोपड़ी दिखता है, तो ये इस झोपड़ी के दरवाजे के पास, जी हाँ, इस झोपड़ी के डोर के पास आकर बैठ जाता है। तो जैसे ही ये यहाँ पर बैठा ना, इसके कुछ वक्त के बाद इसे एक आवाज़ सुनाई सुनाई देती है और वो आवाज़ रहती है what is this leak, means ये लीक कहाँ से है। मीन्स इस झोपड़ी के अंदर एक वेमेन है और ये वेमेन कहती है कि ये लीक कहाँ से हो गया या ये लीक कहाँ से है। और अब ये औरत कहती है कि इस लीक से अच्छा तो मैं किसी टाइगर से मिल लेती, इस लीक से अच्छा अगर मैं किसी टाइगर से मिलती तो वही अच्छा होता। तो दोस्तों ये सभी चीज़ें ये टाइगर सुन रहा था और ये पगला टाइगर सोचता है कि अरे ये लीक कौन है, ज़रूर मुझसे ज़्यादा शक्तिशाली जानवर होगा और मुझसे ज़्यादा ताकतवर भी होगा। तो दोस्तों ये सुनने के बाद टाइगर यहाँ पर सो जाता है। तो सोने के कुछ देर के बाद ये उठता है। अब ये क्यों उठा? क्योंकि दोस्तों इसके ऊपर पानी का एक फव्वारा आप कह सकते हैं, तो इसके ऊपर छत से पानी का फव्वारा इसके हेड और शोल्डर के ऊपर गिर, गिरता है। तो अब ये उठ चुका है और जैसे ही ये उठता है ना, तब इसे एक आवाज़ सुनाई देती है। तो ये टाइगर सोचता है कि अरे ये आवाज़ ज़रूर लीक की होगी, वही आवाज़ लगा रहा है। और अब ये टाइगर सोचता है कि मैं वही करूँगा जो ये लीक कहेगा, अगर मैंने वैसा नहीं किया ना कहीं ये मुझे मार ना दे। अब दोस्तों ये आवाज़ किसकी थी? तो दोस्तों ये आवाज़ थी पॉटर की। अब ये पॉटर कौन है? तो दोस्तों इसका डोंकी हरा गया है और ये अपने डोंकी को ढूंढ रहा है। तो यहाँ पर क्योंकि बहुत अंधेरा है तो इस पॉटर को लगता है कि यही टाइगर इसका डोंकी है। इस टाइगर के पास आने के बाद ये पॉटर कहता है कि अरे बेवकूफ़ तू कहाँ चला गया था, अभी तुझे इतना ना मारूंगा तू मर जाएगा। तो ये सुनने के बाद दोस्तों टाइगर और भी डर जाता है और टाइगर कांपने लगता है। तो अब पॉटर इसे रस्सी से बांधता है और फिर उसके ऊपर बैठ जाता है। बैठने के बाद ये टाइगर के ऊपर राइड करता है और ये टाइगर को लेकर आकर रुकता है अपने हट यानी कि अपने झोपड़ी के पास। तो ये जैसे ही अपने घर के पास यानी कि झोपड़ी के पास आया तो ये इस टाइगर को बांध देता है यहाँ के आसपास के एक ट्री में और ये टाइगर को बांधता है एक चेन से। टाइगर को चेन से बांधने के बाद ये पॉटर चले जाता है शिकार के लिए। तो दोस्तों अब आफ्टरनून का वक्त होता है यानी कि दोपहर का समय होता है। अब पॉटर वापस आता है घर और ये बहुत थक चुका है और घर आने के बाद ये पीता है पाल्म वाइन। तो जैसे ही ये पाल्म वाइन पी लेता है ना, फिर ये देखता है कि तूफ़ान आ चुका है। तो ये जल्द से जल्द बाहर आता है और बाहर आकर खोजता है अपने डोंकी को। आपको तो पता है कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि यहाँ पर डोंकी नहीं है, यहाँ पर टाइगर है। तो ये यहाँ पर अपने डोंकी को खोजता है तो ये देखता है, अरे इसे तो मैंने बांध कर गया था, ये कहाँ चला गया? तो दोस्तों यहाँ पर डोंकी नहीं है, यहाँ पर है सिर्फ ये चेन। अब ये पॉटर सोचता है कि अरे ये कहाँ चला गया, अब ये मुझे मिलेगा ना तो बहुत मारूंगा इसे। तो दोस्तों अब ये फिर से निकलता है अपने डोंकी को खोजने के लिए और अब दोस्तों फिर से सेम सीन होता है। जी हाँ, फिर से बिल्कुल सेम होता है। तो एक टाइगर, एक टाइगर क्या वही टाइगर फिर से उस वोमेन के डोर के पास बैठता है और पॉटर फिर से उसी जगह पर जाता है। और दोस्तों अभी भी बहुत अंधेरा है तो पॉटर को लगता है कि ये मेरा डोंकी है। तो पॉटर इसे फिर से रस्सी से बांधता है और इसके ऊपर राइड करते करते यहाँ पर अपने घर के पास यानी कि ये पॉटर अपने झोपड़ी के पास लाकर इस टाइगर को बांध देता है। अब दोस्तों अगले सुबह ये गांव वाले जब इस टाइगर को देखते हैं कि ये पॉटर के घर के पास बंधा हुआ है, तब ये सभी गांव वाले इस पॉटर के फ़ैन हो जाते हैं। क्योंकि दोस्तों इस टाइगर ने बहुत सारे यहाँ यानी कि इस जंगल के बहुत सारे गोट्स और बहुत सारे बफलोज को खा कर रखा था। तो दोस्तों अब पॉटर देखता है कि अरे यहाँ पर डोंकी था, यहाँ पर टाइगर कैसे आया? तो दोस्तों जो होने का था वो हो गया और अब एक साल गुजर चुका है और अब दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही भयंकर युद्ध होगा और ये युद्ध होगा between country of Potter and neighbouring country. Means जिस कंट्री में पॉटर रहता है और इसके पास का जो देश है ना, इन दोनों देश में अब भयंकर युद्ध होने वाला है। तो अब यहाँ के जो राजा है यानी कि जिस कंट्री में ये पॉटर रहता है, इस कंट्री के जो राजा है ना, इन्होंने एक आर्मी बनाया और इनकी आर्मी को लीड करने के लिए एक बंदा चाहिए। तो अब ये किंग बहुत ही कंफ्यूज है कि ये अपने आर्मी को लीड करने के लिए किसे रखे। तो यहाँ पर दोस्तों किंग के बहुत सारे मिनिस्टर होते हैं, तो जब डिस्कशन होता है ना तो उन सभी मिनिस्टर्स में से एक मिनिस्टर कहता है कि क्यों ना हम ब्रेव पॉटर को रख ले।
किंग को सभी चीज़ें बताया जाता है पॉटर के बारे में, तो किंग जो है वो अग्री हो जाते हैं। तो दोस्तों अब पॉटर बन चुका है जनरल ऑफ द आर्मी. जी हाँ, पॉटर अब इस आर्मी को लीड करेगा। तो दोस्तों अब अगले दिन बैटल होने वाला है और अभी रात का समय है। तो इस पॉटर को पता चलता है कि जब ये युद्ध में जाएगा ना, ये घोड़े में जाएगा। तो ये पॉटर अब सोचता है कि अरे मैं तो बेवकूफ़ हूँ, मैं मुझे तो घोड़ा चलाना ही नहीं आता, तो मैं उसे कैसे हैंडल करूँगा। तो अभी रात चल रही है और ये पॉटर बहुत ही नर्वस है। तो अब दोस्तों सुबह होता है, तो बहरहाल कैसे कैसे कर कर ये पॉटर अपनी वाइफ के मदद से, यानी कि इसकी वाइफ बहुत कुछ हेल्प करती है, तो उसके मदद से ये पॉटर इस हॉर्स के ऊपर चढ़ जाता है और अब ये हॉर्स के ऊपर बैठ चुका है। लेकिन अब इस हॉर्स के ऊपर बैठने के बाद ये इस हॉर्स को ज़रा सा भी कंट्रोल नहीं कर पाता। तो ये पॉटर हॉर्स के ऊपर तो बैठ गया, लेकिन दोस्तों क्या ही पॉटर हॉर्स को कंट्रोल करता है, यहाँ पर हॉर्स पॉटर को कंट्रोल कर रहा है। तो अब ये हॉर्स भागे जाता है, भागे जाता है और पॉटर इसे कंट्रोल नहीं कर पाता है। तो दोस्तों आखिर में ये दोनों घोड़े और ये जो राइडर है पॉटर, ये दोनों पहुँचते हैं एक ट्री के पास। तो इस ट्री के पास आने के बाद ये जो पॉटर है ना, ये इस ट्री को पकड़ लेता है, जिससे कि पॉटर घोड़े से छूट गया। जी हाँ, घोड़ा आ, आगे भाग गया और ये पॉटर यहीं इस पेड़ के साथ है। और दोस्तों ये जो पेड़ है ना, ये पॉटर ने इसे जब पकड़ा था तब ये पेड़ टूट चुका है। जी हाँ, ये पेड़ अब अपरूटेड हो गया है। तो अगेंस्ट में जो आर्मी है, यानी कि दूसरे देश का जो आर्मी है ना, उसमें से एक बंदा अभी देख रहा है कि पॉटर आ रहा है ट्री के साथ। जी हाँ, पॉटर अपने साथ इस ट्री को लेकर है। तो ये सोल्जर सोचता है कि अरे ये तो वही पॉटर है जिसने शेर को मज़ा चखाया था, अगर हम लोग इससे फाइट करेंगे ना तो हम हार जाएंगे। तो ये सोल्जर जल्दी से अपने किंग के पास जाता है और सभी चीज़ें किंग को बताता है। तो यहाँ पर जितने भी सोल्जर्स थे वो सभी इस बात को सुनते हैं और जितने भी सोल्जर्स थे ना वो सभी इस पॉटर से डर कर भाग चुके हैं। जी हाँ, सभी भाग गए। तो अब किंग यहाँ पर अकेला है। तो किंग अब एक लेटर लिखता है और लेटर को लिखने के बाद ये भी भाग गया। तो अब यहाँ पर बात ये आती है कि इसने लेटर में क्या लिखा। तो दोस्तों इसने लेटर में लिखा है कि मतलब ये सॉरी कहता है इस कंट्री के राजा को, यानी कि जिस कंट्री में ये पॉटर रहता है उसके राजा को ये सॉरी कहता है। तो किंग यहाँ से चला गया। अब दोस्तों पॉटर इस लेटर को लेता है। तो पॉटर समझ गया कि ये सभी मुझसे डर कर भाग गए हैं। तो पॉटर अब घर जाता है। घर जाने के बाद ये अपनी इस वाइफ अपनी वाइफ को लेटर देता है और कहता है कि अरे मैं घोड़े से बच गया और उनसे फ़ाइट करने से भी बच गया और मुबारक हो, हम ये युद्ध जीत चुके हैं। पॉटर अपनी वाइफ को कहता है कि चलो चलो कहीं घूमने चलते हैं, बहुत दिन हो गया है तुम्हारे साथ मैं घूमा नहीं हूँ। अरे मजाक कर रहा था, ऐसा कुछ नहीं कहता है। तो पॉटर अपनी वाइफ को कहता है कि लो इस लेटर को लो और कल जाकर, कल नहीं अभी जाकर राजा को दे दो।
तो पॉटर की वाइफ अब जाती है आज ही के दिन राजा के पास और राजा को इस लेटर को देखती है। तो राजा जैसे ही इस लेटर को पढ़ता है तो बहुत ही खुश हो चुका है, क्योंकि ये सोच रहा था कि इसकी जो आर्मी है वो हार जाएगी, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पॉटर गया और इस युद्ध को जीत कर आ गया। तो दोस्तों अब राजा क्योंकि बहुत ही खुश है, तो जैसे ऑब्वियसली पुरानी कहानी में होता है कि राजा जब किसी से खुश होता है तो वो उसे अवार्ड देता है, यानी कि रिवॉर्ड देता है। तो राजा कहता है कि अपने हस्बैंड को बोल देना कि कल आए, क्योंकि उसे बहुत सारा मैं अवार्ड दूंगा। तो दोस्तों अब अगले दिन जब ये पॉटर आ रहा है राजा के यहाँ, तो स्ट्रीट में यानी कि रास्ते में जितने भी लोग हैं ना, वो सभी चीयर करते हैं पॉटर के लिए। और यहाँ पर किंग से पॉटर को बहुत सारा ख़जाना यानी कि बहुत सारा रिवॉर्ड मिलता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। और मैं आपको बताता चलूँ कि इस चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन अब तक यूट्यूब में किसी ने नहीं बनाया है। जी हाँ, किसी ने नहीं, मैं पहला बंदा हूँ जिसे, जिसने इस चैप्टर को हिंदी में कवर किया है। तो इसके लिए Subscribe बनता है, और सिर्फ इस चैनल को नहीं, मेरे एक और चैनल है उसे भी Subscribe कर दियो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे अगले वीडियो के साथ।